समान नागरिक सहिता पर प्रधान मंतरी मोदी के बयान के बाद AI MIM के मुखिया असदुदीन OVC का भी तीखा बयान सामने आया OVC ने कहा कि भारत विविधिताओं का देश है और समान नागरिक सहिता आने से सिर्फ मुसल्मानों से जुड़े परसनल नियम ही नहीं बदलेंगे बलकि हिंदूओं पर भी बड़ा असर होगा उन्हें मिलने वाली कई सुवधाएं खत्म हो जाएंगी OVC ने इसे लेकर खास तौट पर ये कहा कि आयकर से जो जुड़े नियम हैं हिंदू यूनाइटेड फैंबली के उन्हें नियमों का भी उन्होंने जिक्र किया कि इसमें भी बदलाओं क्यों नहीं हो यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट की जब बात प्रधान मंत्री कर रहे हैं वो यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट की नहीं बात कर रहे वो हिंदू सिविल कोर्ट की बात कर रहे पूरे जो इस्लामिक रेफरेंसेज है प्राक्टिसेज के उसको वो इलीगल ट्रीट करेंगे और पूरे हिंदू प्राक्टिसेज को प्रधान मंत्री अंडर अंडर लॉग पोटेक कर लेंगे मैं प्रधान मंत्री को चैलेंज कर रहा हूँ तो प्रधान मंत्री मोधी का बयान और उस पर किस तरीकी की प्रतिक्रिया थी वो वैसी की वो आप सुन चुके हैं मैं सिध्या आपको लिए चलता हूँ मेरे साथ मेरे सयोगी अभिशेक उपाध्याय भी जुड़ गये है अभिशेक कुलमिराकर क्या ये कहा जा सकता है कि प्रधान मंत्री मोधी ने 2024 के चुनाओ का एजेंडा सेट कर दिया आज बिल्कुल देखे इसमें दो रायनी है कि अब इसके बाद कोई संदेग की गुंजाईश नहीं रह गई है और प्रधान मंत्री के इस बयान के पहले की कुछ जो कानुनी एकसरसाइश चल रही है उनको भी हमको देखना होगा देखी दो चीजे महत्पूर ने पहली बात है कि उत्राखंड में जो कमेटी ये काम कर रही थी उसने एक मेहने की जो सुझाओ मागने की डेडलाइन ने वो इसी तेरा जुलाई को खत्म हो रही है और इसी बीच में प्रधान मंत्री का ये बयान कि एक घर में दो कानुन कैसे चलेंगे एक्जेटली ये सारी तस्वीर साफ हो जाती है कि कौम युनिफार्म सिविल कोड सबसे बड़ा दो हजार चौबिस का एजेंडा है और जिस तरह से लौ कमिशन काम कर रहा है और सिर्फ एक महिने का सुझाओ का टाइम दिया है उसके बाद वो आगे की गत्विदिया करेगा तो आप उसमें लिए कितनी तेजी से काम हो रहा है इस तेजी को प्रधानमंत्री के बयान को इन दोनों के जोड़ो के देखेंगे तो पूरा पुलिटिकल कॉंटेस जो है वो समझ में आ जाएगा चले बहुत बाद शुक्री आविश्यक जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहु पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे